हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनलेंद एजूकेशन फेगल्टी बहुत-बहुत स्वागत है, आज हम लोग थोड़ा हट के बात किया जाएगा, जो हम लोग आदमी भात की इतियास के जो सतनता संगस के टॉपिक को लेकर चल रहे थे, उसको अभ चैप्टर, तो उसको अभी थोड़ा हम लोग बाद में देखा जाएगा, उसके पहले हम लोग प्राचीन इतियास में एक बार चलते हैं, और देखते हैं कि प्राचीन भारत में जो धर्म दर्सन चल रहे थे उस समय, वो किस प्रकार से थे, ठीक है, तो आज हम लोग बात क करेंगे प्राचीन भारत की इतियास के बारे में, और उसमें हम लोग देखा जाएगा, प्राचीन दर्सन, भारती दर्सन और उसके प्रवर्तक हैं, वो किस प्रकार से, और दर्सन कहां से निकल कर आता है, दर्सन का उद्या से क्या है, और दर्सन का जो प्रड़ा में हम ल बात करें, दर्सन, भारत में कुल जो मूल दर्सन है, मूल दर्सन, ये कितने अच्छे हैं, और दर्सन कहां से निकल कराते हैं, दर्सनों का जो विकास हुआ, भारती दर्सन का विकास हुआ, और दर्सन को अंग्रेजें फिलोसफी केते हैं, फिलोसफी ठीक है फिलोसफी बोला जाता है दर्सन को फिलोसफी बोला जाता है तो जो दर्सन निकल कर आते हैं वो कहां से निकल कर आते हैं उनका उद्य से क्या था ठीक जो भारत के मूल दर्सन है पूरा प्राचिन काल में जो है वो छे प्रकार के हैं ठीक और कहां से आते हैं निकल कर दर्सनों का विकास जो हुआ भारत में ठीक दर्सनों का विकास यह होता है उपनी सदों से निकल कर आता है भारत में ठीक, उपनिसदों से जो विचारधाराय निकल कराई, वो किस रूप में निकल कराई, दर्शन के रूप में निकल कराई, ठीक, और उपनिसदों का जो जो ज्ञान है आप देखेंगे, कि ब्रह्म और आत्मा, ठीक, ब्रह्म और आत्मा को लेकर निकलता है, ठीक, उपनिसदो इसका आप देखेंगे कि ये संदीव इच्छेद हो गया और उपका होता है समीप ठीक और निशद का अर्थ होता है बैठना ठीक और ये दोनों मिल कर बनते हैं गुरू के समीप बैठकर ग्यान लेना ठीक है गुरू के समीप बैठकर ग्यान प्राप्त करना बैठकर ग्यान प्राप्त करना ठीक तो यहाँ पर यह उपनी सदों का वड़न है ठीक अब भारत में 108 उपनी सद पूरे हैं ठीक कुल कितने उपनी सद हैं? 108 ठीक है और 108 उपनी सदों में जो प्रामारिक हैं वो बहुत ही, अब लवा में बहुत सारे उपनिसद नहीं मिलते हैं, लेकिन जो उपनिसद मिलते हैं, वो जो प्रमुख है, उस पर आप देखेंगे कि संकराचारे ने 10 उपनिसद उपर अपर भास से लिखे थे, ठीक है, संकराचारे ने, संकराचारे, इनको जगत गुरु क चार मठो के स्थापना भी किया है भारत में और उन चार मठो का नाम आप लो कमेंट बाक्स में बताएए ठीक है और जिस दस उपनिसदों पर संकराचार ने भास लिखा था ठीक दस उपनिसदों पर भास है यह सिर्फ मैं आपको जानकारी के लिए बता रहा हूं कि जो दर्शन का विकास कैसे भा भारत में ठीक है दस उपनिसदों पर भास तो कौन से दस उपनिसद है इस उपनिसद इस केन केन उपनिसद कठ ठीक है प्रस्न मांडुक्य ठीक आप कंफ्यूज नहीं हो यह गा क्या अठीक कि फिर उसके बाद दखेंगे चांदओं गया तैठेACE लिए इस सारे जो उपनिसदों के नमें रहल है अर यह सारे का सारे जो उपनिसद निकल कर reflecting हैं ह। दॉप रहना है यह आपके 10 उपनी सदों पर जगत गुरु संकराचारे ने अपने भास्य लिखे थे, भास्य यानि की टीका लिखा था, इनका सारांस लिखा था, और उनके बारे में बताया था अपने भास्य में, ठीक है, आये कुछ उपनी सदों के बारे हम लोग देखते हैं, अगर हम बा चांदोग उपनी सद, उपनी सदों के बारे में प्रस्ण पूछता है कि किस उपनी सद की बाते हैं, चांदोग उपनी सद हम देखेंगे कि देवकी के पुत्र कृष्न का उलेख है, पहली बार देवकी के पूत्र, यानि कि जो माभारत के कृष्न है, उनका जो उलेख है, सवर प्रथम आपका च्छांदोग उपनिसरे मिलता है, ठीक, और इसमें उद्दालक, उद्दालक आरूडी, आरूडी और उसके पुत्र, ठीक, आरूडी उसके पुत्र स्वेत केतू, ठीक, स्वेत केतू, ये प्रस्न हमेशा पूछता है, आप लोग इस बात का ध्यान एक अआउयत, स्वेत केतू, उसका पूत्र उनके बीच, शनवाद, स्वेत केतू के बीच समवाद का वरडण मिलता है, समवाद का वरडण, त्हीं, तो यहाँ पर आप दखेंगे हैं, जो च्छांदोग उपनिसरे हैं, उसमें आप देखेंगे कि क्रिस्न का उल्ल भाली प्रियादारन्या कुपनिसद में इसमें आप देखेंगे कि सबसे मतपूर जी जो है वो गार्गी संवाद है गार्गी और याग्यवल के संवाद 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 हुआ था वो आपका विरेदारन्या कुपनिसद में मिलता है ठीक फिर उसके बाद कठोपनिसद कठोपनिसद कुछ निसदों बहुत बार हर एक एक्जाम पुछ चुका है, यम नचिकेता समवाद, ठीक, कोठो उपनिसद में, और इसके बाद आप देखिए, जो उपनिसद है, उपनिसदों का जो महत्वे भारत में आप देखेंगे किस प्रकार से इसमें से दर्सन निकल कराते हैं, और दर्सनों का जो जो ग्यान है, भारत में वो किस प्रकार से है, ठीक, अब देखिए, जो उपनिसदों के बारे में है, तो देरदार अन्यक हो गया, और पहली बार सरव प्रथम, सरव प्रथम, तीन आस्रमों का उलेख, तीन आस्रमों का उलेख, तीन आस्रमों का उलेख, तीन आस्रमों का ध्यान दीजेगा तीन प्रथम तीन 위ह आश्रमो का उ लेक चान्दों गया उपनिश्ण मेरे जालि अशरमो का उ लेक कि ये अप्रस्ण पूछा है थे आशरम कई-ख उ लेक है धार прख कर जो लोपनिश्ण मीलता है यह जो फैक्ट है उपनी सदों से आपने इसको याद रखिएगा क्योंकि यह बहुत यादा पूछता रहता है ठीक जब आल उपनी सद में मिलता है और जो चार आश्रम है आप देखेंगे कि ब्रह्मचर ब्रह्मचर पले प्याता है फिर इसके बाद आप देखेंगे ग्रिय फिर उसके बाद वानप्रस्थ छोझास थास्रम् ठीक है तो ब्रहमच्चर आप देखेंगे कि उसमें कुवारा वस्ता होता है गरियस में सादी आते बच्चे होते हैं फिर जब अपना ग्रियस आश्रम जो बीता है इन चार स्त्र में 25 वर्श दिया गया है ठीक है जब ग्रियस आश्रम भी तता है समाब थो लोग वहां पर आ समाज में जो हैं आपको विचारधाराय फैलाने लगते हैं तो जो वनु मेरा का सन्यास ले लिए 25 वर्श पचीश पचीश साल के लोग है तो जो वनु मेरा का सन्यास ले ले तो उसी को सन्यास असरम बोला गया और इन्हीं के द्वारा उपनी सदो की रचना की गई है ठीक है सन्यात साच्तरम 1949 से समाज में नहीं आ सकते सन्या τि Talking Highway कि बारत में जो अपनी शभी निकल कर आए और ऑपनी कोई निकल कि आए भारत में और आइस वाइजिवर्फ व इफ़ा कामा उपनी भारत में वहता पतीफ निए है या बाल बैट्चे है तक वहां पर लोग देखेंगे तुनेंगे जो खाली बैठे रहे वो सोचते रहे ब्रहम ग्यान प्रावति करते रहे और आफê पस्या करते रहे और उन्नीक दौर्च ज़ो लिखा गया जंगलों में वह उसे ही आप देखेंगे कि दर्सनों में देखा जाता है, जो भारत में प्राचीन दर्सन है, प्राचीन दर्सन, ये कितने हैं, कुल 6 है, 6 प्रकार, ठीक है, 6 प्रकार के दर्सन भारत में पाए जाते हैं, ठीक, तो इनके बारे महलोग अभी पूरा नहीं जानेंगे, क्योंकि हर एक दर्सन पर 2-3 लेक् बनेंगे ठीक तो हम लोग सिर्फ यहां पर यह देखेंगे कि कौन सा दर्शन के प्रवर्तक कौन है ठीक किस दर्शन के प्रवर्तक कौन है जो प्राचेन काल के छे प्रकार के दर्शन वो देखें कौन से हैं चारवाग दर्शन आप देखेंगे कि पूजी वाद, साम्य वाद, समाज वाद, जिस सब्द में वाद जुड़ गया, समझ लिए कि वहाँ पर विचारधारा काम कर रही है, ठीक है, और चरवाक दर्सन के जो प्रवर्तक हैं, आप देखेंगे कि चरवाक हैं, और भातिक वादी इनको इसलिए क का जाता है, इनका मानना था कि जो भी चीज है संसार में, वो उसी में मिल जाएगी, वहाँ पर आत्मा ब्रह्मकप यहाँ पर कुछ भी कॉंसेप्ट देखने को नहीं मिलता है, चरवाकों में, ठीक, फिर उसके बाद देखें, योग, योगदसन, और आप एक बार ये सोच और पतंजली की रचना है, आप देखेंगे कि पतंजली की रचना है महाभास्या, महाभास्या, पतंजली तो हैं आपके योग गुरु ठीक है, लेकिन जो महाभास्या रचना है, आप देखेंगे कि ये संस्कीत की व्याकरण पर रचना है, ठीक, और फिर इसके आप देखि शुनाइ सुट्र है सुट्र मिलता है इसमें निया के बात ख़ेंगे और हम पुर्व मीमानसा पूर मीमानसा, तो यहांपर आपके, आपके देखिए की प्रावरत में ने हैं, आज भी वहां पर देखने को मिलेंगे और आपके देख हैं ठीक है और फिर उसके बाद देखिए उत्तर मिमानसा वेदांत दर्शन वैसे शीखे उनके चीजे देखने को मिलेंगी ठीक है और हमने देखिए कि सांख दर्शन मेरा, क्यांद है, हमिरे के सांख दर्शन के नहitsन dank इसके नहीं बताया इसके लिए कंध रेके काूल मॐनीルड और फिर दीखिए उत्तर् मुमान सा को व्यदान्त दर्शन भी बोला जाता है इसी को वेदान्त दर्शन बोला जाता है और UPSC इससे कोश्चन बहुत बार पुच्चे किये चाहे इस्टेट पीसे से हम देख लिएगा कि वेदान दर्शन के प्रड़यता का उन है वेदान दर्शन के प्रवर्तक का उन है ठीक है तो इनका इसके जो प्रवर्तक है बादरायड और इनका एक सुत्र मिलता है ब्रह्म सुत्र करकर के ब्रह्म सुत्र ठीक है और फिर उसक बहुत देखिए वेशेशिक दर्शन तर वेशेशिक आप देखेंगे कि जो रचीता है कड़ाद रिसी है और इनके साथ एक लोग और है उलुक, उलुक रिसीव, ठीक, इन दोनों लोग उने मिलकर, वो ऐसे इसिक दर्सन का विकास किया था, इसके बाद आप देखिए कि जो प्राचीन काल में जो इसके छे मूल दर्सनों से अतरिक्त है, उनके बारे हम लोग देखते है, ठीक मूल दर्सन से अतरिक्त इन सभी चीजों से देखेंगे कि प्रतियक एक्जाम में कही न कही प्रसन देखने को मिल जाएंगे ठीक है अत्रिक दर्सन अब देखिए यहां पर बॉद्ध बॉद्ध दर्सन अब बॉद्ध दर्सन के जो रचीता है गौतम इनका नाम है महत्मा बुद्ध गौतम बुद्ध ठीक है गौतम बुद्ध और गौतम बुद्ध के बच्पन का नाम जो था देखेंगे कि सिधार्थ है सिधर सिधर था देदत की जो कहानी है वह बहुत ही प्रसीद है भारत मैं ठीक है जिसमें देदत में हंस को माला था हंस को जो जो गतन बुद्धी ने वचाया सिधार था थो राजा के पास गया कि हंस इसका है तो तो वहां पर आ देखेंगे कि जो हन्स तरह आपर मारने वाला से बचान İs जीवत के बारे में मिलते हैं और गोतम बूद्थ के जीवन Ouais उनी के बारे मात करें तो लिए नाट्ना कथां मिलती हैं नाट्म धॉत धर्म एंग जो बूत सारी चीजी है जो जातकऱ मिलती हैं इसमें बुद्ध के जिवन के कहा है, वो मिलता है जातक कथा में ठीक और फिर वार देखों के जैन दर्षन जैन jakshandarsan में आप देखेंगे कि इसके जो संस्तापक है महाविर अगर इसके संस्थाफ़कों के बारे में बारे तो महावीर वास्तविक संस्थाफ़क है और जो इसके संस्थाफ़क है रिसब देव एक बात ध्यान दिजेगा कि जो इतियास में एक चीजे चलती है कि जिसके जो संस्थाफ़क है एक वास्तविक संस्थाफ़क चलता है और संस्थापक चलता है, जैसिए आफ देखिए कि जयन धर्म में जो संस्थापक ही जो ज्विकास है किस तरिथनकर में हुआ है, तो इसलिए माविर स्वामी को जयन धर्म का वारतविक संस्थापक माना जाता है, और इसी परकार से आप देखे गे कि गड़टmen पढ़ा जाते अम के बारे में पर आजाए तो जो गुप्त समराजय का जो संस्थापक है वो श्री गुप्त है ठीक है कौन है श्री गुप्त गुप्त समराज का जो संस्थापक है वो है स्री गुप्त ठीक परंतु अब देखेंगे कि जो वास्तविक संस्थापक है इसका गुप्त समराज का वास्तविक संस्थापक वो है चंद्रगुप्त प्रथम ठीक है चंद्रगुप्त प्रथम चंद्रगुप्त प्रथम के ससं काल में गुप्त वंस इतना फला फ्यीला विचास का इसी लिए उसको सवास्तवीक संस्थापक माना जाता है। लेकिन अघर पुछन Does Con congratulate का कौन संस्थापक है जयांद्हरम का का संस्थापक अगर माभीर स्वामी और इसब दे दिया है, दोनों दिया है, तो मान के चलिए कि वो प्रस्ण विवादित हो जाएगा, इन दोनों लोगों में से किसी एक का नाम देगा, अगर डाइरेक्ट पुछले कि वास्तविक संस्तापक का होने है, जयन धर्म के या गुप्त वन्स के तो वहाँ पर आपके जयन धर्म का होगा, वो माभीर स्वामी होगा, जो गुप्त वन्स का होगा, वो आपका चंद गुप्त प्रतम होगा, ठीक है, इस तरह से आप लोगों कन्फूज नहीं होगेगा, ठीक, और इसके पर आप देखिए, आजीवक संप्रदा है, आजीव संप्रदाय में आप देखेंगे बहुत ज़्याँ धर्म जो है, उभाद में काफी फैला, और इसके जो सासक है, जो सासको ने बहुत ज्यादा अपनाया, और फिर उसके बास अचड़ या, आजीवक संप्रदाय से एक ही सासक है, आप देखेंगे कि मौरे वन्स का अजीवक संप्रदाय का जो अपनाया था, ठीक है, फिर उसके बाद अकृयावाद। अकृयावाद, अकृयावाद, दर्शन के जो प्रवर् थायओ देखेंगे कि ये हैं पूरड कश्यप', पूरड कश्यप् ठीक है, अब फिर इसके आआओ देकिए, नित्यपदार्थव ठीक है, नित्य पदार्थवाद, इसके जो वो है, अप्रवर्थक है, पकुद कच्चायन, ठीक है, पकुद कच्चायन, ठीक है, तो इन सभी दर्शनों को आप याद रखिए और इनसे प्रस्ण पूछे जाते हैं, अगर आप लोगों को इन, हर एक दर्शन पे अगर दर्शन को आपसी कर सकते हैं, ठीक है, तो आप लोगों का प्रापर लेक्चर चाहिए, कमेंट करें, हमारे टेलीग्राम से भाप जूढ करें, पर देखेशे, अप देखे़े अध्वैत्वाद, अद्वयतवाद ठीक है अद्वयतवाद के जो प्रवर्तक हैं आप देखेंगे की वो है आपके शंकराचार शंकराचार फिर इसके बाद विशिष्टा द्वयतवाद विशिष्टा द्वयतवाद इसके जो प्रवर्तक हैं आप देखेंगे रामानुजा चार्य, ठीक है, फिर इसके डाब देखिए, जो दोयता दोयतवाद, इसके जो प्रोवर्टा कहां देखेंगे, निमबार का चार्य, ठीक है, और फिर फिर सुद्धा द्वैतवाद के जो है वह लभाचार और यह जो संप्रदा है आप देखेंगे कि जो विचाड़ धारा है सुद्धा द्वैतवाद इसके जो एक रचनाकार मिलते हैं है हिंदी साइट में जो घानानंद है घानानंद जो है आप देखेंगे कि घानानंद निम्बार का संप्रदाय से संबंदित है निम्बार का संप्रदाय उन्होंने अपनाया था घानानंद ने और निम्बार का चार जो है उन्होंने द्वैता द्वैतवाद का प्रवर्तक है ठीक है तो यहाँ पर आपके जो प्र है कि देखने को मिलेंंगे है या तो अपसे डायरेक्ट से पुछ लेगा इस स्टेटमेंट या फिर मैचिंग करने के लिए का मिलान करनले के लिए देगा कि इस के चार ऑपिसंगा omlaat log लिए जो आपको आने वाले एक्जाम्स में आने वाले प्रतियों की परिच्छाओं में सहायता पदान करेंगे ठीक है तो यहीं पर आप देखेंगे कि हम अपने लेक्चर को समात कर लिए और फिर आप यहां पर उमीद है कि आप लोगों को यह लेक्चर पसंद आएगा तो आप लोगों को शेयर करिए ज्यादा ज्यादा से ज्यादा लोगों को जूड़ने में पुरसाइद कीजिए ठीक है जिसे हम लोग आप लोगों के लिए ऐसे अच चैनल से, टेलीग्राम चैनल से पुछिए, टेलीग्राम चैनल पर जूड कर वहाँ पर अपने प्रसनों के जरीए पुछिए या आप कमेंट बाक्स में पुछिए, ठीक है तो यहीं पर मैं अपने वाड़ी को विरान देता हूं, धन्यवाद.